ज्वरकर्ण के मुखी मंत्री हीमन सूरीन ने आज अपना 49 वा जन्म दिन मनाया इस मौके पर राजी के काके रोट स्थित सीम अवास में हसारों की संख्या में समर्था के कर्था हुए और हीमन सूरीन को जन्म दिन की बधाई दी इस दोरान तमाम नीता और कारिकरता बेहद उत्साहित दिखे किसी के हाथ में गुलदस्ता तो किसी के हाथों में तौफा तो किसी का हस्ता हुआ चेहरा सभी लोग सीम हीमन सूरीन के आवास पर पहुँचकर उन्हें बधाई दी इस मौके पर हीमन सूरीन ने भी राजेवासियों को बधाई दी और प्यार देने के लिए धनिवाद कहा बतावे कि राजे के मुखी मंत्रे हीमन सूरीन का ये जन्दिन बहुत खास माना जा रहा है क्योंकि आने वाले समय में विधान सभा का चुनाओ भी है और जन्दिन के मौके पर कारे करताओं से मिलकर वो खुद भी पेहत उच्साहित नजर आए अपने कार करताओं को वरिष नेताओं को बहुत बहुत आभार धन्यवाद पर करताओं कि आप लोगों ने आज की सुबसर पर मुझे अपना सिरुवाद दिया और यही नहीं बलकि देश के विभिन पोने से सम्मानिक नेतागर चायो परदान मंतिज जी हो सोधिया गांदी जी हो राहूल जी हो घडगे जी हो महमताज दी हो बहुत लोग लगबक सभी लोग आज के इस दिन पर लोगों ने बढ़ाए दिया है उन सब का भी मैं अपनी और से बहुत बहुत आभार पकड़ करता हूं देखें परिस्तती होती है पहले भी हम लोगों ने जनम दिन को मनाया लेकिन जनम दिन का और आज के जनम दिन के इस औसर पर जो लोगों का प्यार और लोगों का जो उत्सा है और जो लोगों में भावनाएं हैं बिलकुल अलग है और मुझे लगता है जिस तरीके से बिगत कई वर्षों तक मेरे साथ आख मिचोनी की आख खेल खेलते खेलते मुझे किस तरीके से परिशान होना पड़ा ये किस से चुपा नहीं है उसके बाद आज ये जनब जिवस्दी मेरा आया तो सभावी कुरूप से आज जो मुझे महसूस होता है कि राज की जनता वर्तमान इस्तिती में जारखन के मांद स्वाविवान अस्तित की जंग के लिए पूरी तरीके से त्यार